नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel stock experts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं coffee day के बारे में। coffee day के शेयर से रिलेटेड दोस्तों दो लेटेस्ट अपडेट आ रही है जिसे हमें आपसे शेयर करना है। और अगर आप coffee day के शेयर को फॉलो करते हैं यानी कि ccd share को फॉलो करते हैं तो आपने हमारा पुराना वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उससे रिलेटेड दोस्तों एक स्पेशल वीडियो है जिसमें हमने सीसीडी से रिलेटेड काफ़ी कुछ डिस्कस किया है, वो उसे आप देख सकते हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज का ये वीडियो coffee day के शेयर से रिलेटेड। दोस्तों ये क्विक अपडेट रहेगा आज के इस वीडियो में, हम आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे, आपके सिर्फ दोस्तों थोड़ा सा समय लेंगे जिसमें हम आपको coffee day से रिलेटेड दो जो latest news आ रही है उससे शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम coffee day की बात करें तो लास्ट सेशन में भी हमें इसमें गिरावट देखने मिली, 4.36% के आसपास हमें इसमें गिरावट देखने मिली। फिलहाल इसकी प्राइस 26.30 रुपीज़ के आसपास खेल रही है और अगर हम देखें तो पिछले पाँच दिनों में भी गिरावट हमें देखने मिली और पिछले एक महीने में भी। फिलहाल के लिए अगर हम देखें तो काफ़ी सारे इन्वेस्टर इसमें फंस भी चुके हैं, यानी कि वो देख रहे हैं कि वो जब से इन्वेस्ट किया है दोस्तों, अगर हम देखें तो फिफ्टी रुपीज़ के आसपास ये शेयर खेल रहा था, लेकिन उसके बाद से ये गिरना स्टार्ट हुआ है और तब से गिरते ही जा रहा है और काफ़ी सारे शेयर होल्डर इसके लिए परेशान हैं। वेल यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा coffee day के बिज़नेस से रिलेटेड दोस्तों अगर हम बात करें तो इनका बिज़नेस काफ़ी अच्छा है और इसी से रिलेटेड दोस्तों इनके कंपनी ने एक अपडेट दिया है। यहाँ पे कंपनी ने दोस्तों एक अपडेट दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि उनके जो पुराने डेप्थ है उसे उन्होंने कम किया है, साथ ही साथ आगे फ्यूचर में जो भी सीसीडी से रिलेटेड ऑपरेशन है उसे वो फिर से स्टार्ट करने वाले हैं। coffee day आगे इम्प्रूव करने वाला है, उनके ऑपरेशंस दोस्तों काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। इससे रिलेटेड दोस्तों coffee day एंटरप्राइजेस के बोर्ड मेंबर्स ने अपडेट दिया है, यानी कि ये कंपनी से डायरेक्ट अपडेट आ रहा है और ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। अगर हम देखें तो एक कंपनी का मेंबर जब बोल रहा है कि उन्होंने अपना डेप्थ कम किया है, साथ ही साथ आगे आने वाले दिनों में उन्होंने अच्छा प्लान किया है coffee day के लिए, तो ये coffee day के शेयर होल्डर के लिए दोस्तों काफ़ी अच्छी बात बनती है। अगर हम देखें तो इनके प्लान के हिसाब से ये जाएंगे तो पुराने वाले टाइप में अगर हम देखें तो जैसे पहले इनके प्राइस चल रहे थे, इनके शेयर के प्राइसेस थे three hundred to four hundred rupees के आसपास, ये भी बैक हो सकते हैं अगले दो तीन सालों में, लेकिन इसके लिए दोस्तों समय लगेगा क्योंकि अगर हम देखें तो किसी भी बिज़नेस को दोस्तों बड़ा होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, चाहे उसके बैक ऑपरेशंस भी हो। अगर वो स्टार्ट से काम करता है तो उसके लिए दोस्तों थोड़ा सा टाइम लगेगा और यही अभी coffee day मांग रहा है। फिलहाल के लिए coffee day के लिए अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो ये आप काम कर सकते हैं। बाकी दोस्तों एक बुरी न्यूज़ आ रही है सीसीडी से रिलेटेड। इसके लिए अगर हम देखें तो केकेआर मॉरिशस एक करके फंड है। केकेआर मॉरिशस दोस्तों एक कंपनी है जो कि इन्वेस्टमेंट करती है इंडियन स्टॉक मार्केट में और इसका सीसीडी यानी कि coffee day के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट था।
और इन्होंने दोस्तों अपना 3.04% स्टेक बेच दिया है। ये दोस्तों छः दिन पहले की न्यूज़ है, और ये दोस्तों एक हिसाब से अगर हम देखें तो ज़्यादा बुरी न्यूज़ भी नहीं है, क्योंकि जिस हिसाब से सीसीडी का शेयर रिएक्ट कर रहा है उसलिए दोस्तों अगर हम देखें तो बाहर के फंड थोड़ा बहुत तो रिएक्ट करेंगे ही। F I D I I का दोस्तों यही काम ही होता है, जब उन्हें दोस्तों ग्रोथ मिलती है तो वो इन्वेस्ट करते हैं, नहीं मिलती है तो वो सेल आउट करते हैं। तो यही हमें यहाँ पे के के आर मॉरिशस से रिलेटेड अपडेट देना था। साथ ही साथ अगर हम देखें तो अभी रिसेंटली जो कंपनी ने अपना डेप्थ कम किया है, साथ ही साथ जो फ्यूचर के प्लान्स है वो भी अभी कंपनी ने अपने अभी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और एनएसई से शेयर किया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात निकल के आई है और यही सीसीडी से रिलेटेड दोस्तों अपडेट आ रही थी। हमें आशा है कि ये अपडेट आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। आने वाले दिनों में मे बी सीसीडी के शेयर प्राइस आपको रिलीफ दें। तो यही दोस्तों अपडेट था। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा।